नमस्ते दोस्तों एक वार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम आपके लेके आए हैं पालक के बहुती स्वाधिस्ट कुरकुरे चकपटे पकोरे की रेसिपी इस पकोरे को बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही स्वादिस्ट क्रिस्पी पकोरे बनकर तयार होते हैं तो चलिए विनादेरी के हम देख लेते हैं कि इस सूपर टिस्टी पालक के पकोरे को हमने किस तरह से बना कर तयार किया है पालक के पकोरे बनाने के लिए हमने एक मुठी पालक लिया था उसे अच्छे से साफ करके और तीन वार साफ पानी से धोकर और देख़े इस तरह से हमने बारिक-बारिक कात लिया है अब हम पालक में डालेंगे आलू तो हमने दो मीडियम साइज का आलू छील कार और देखिए इस तरह से पतले पतले लंबे टुकरों में काट लिये हैं तो बारिक बारिक काटेगा साथी हमने चार मीडियम साइज का प्याज लिया था प्याज को भी देखिए लंबे लंबे टुकरों में काट के डाल दिये हैं और इसमें हमने थोड़ासा फूलगों भी डाला है, फूलगों भी आप चाहे तो ज्याद़ा भी डाल सकते हैं, अब इसमें हमने आधा छोटा चमष नमक डाल दिया है, नमक डालने के बाद सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए, हमने यहाँ पर मिला लिया है और इसमें अब हम डालेंगे बेसन तो यहाँ पर अभी मैं एक कटोरी भर के बेसन ली हूँ और उसे डाल दी हूँ बेसन को छान कर डालियेगा और इसमें अब हम डाल देते हैं चावल का आटा तो दो चमच हमने भरके चावल का आटा डाला है इससे पकोरे क्रिस्पी बनेंगे और यहाँ पर हमने दो चुटकी हिंग डाल दिया है आधा चोटा चमच अजवाइन को हाथों से रगर कर और इस तरह से डाल दीजिए और इसमें हमने आधा चोटा चमच जीरा भी डाल दिया है अब यहाँ पर हम आधा चोटा चमच इसमें धनिया का पाउडर डाल दिया है आधा चमच तीखा वाला लाल मिर्ची का पाउडर आधा चमच थोरा से कम गरम मसाला और आदा चमच यहां पर हमने हल्दीका पाउडर डाल दिया है अब सभी चीजों को हाथों से अच्छे से मिला लिजिए इसमें पानी का इस्तिमाल जरा साभी नहीं करना है बिना पानी के ही मिलाना है क्योंकि पालक को धो कर और सीधे हमने काटा था तो उसमें भी पानी है और आलू को भी काटने के बाद पानी में रखा था तो उसमें से छान कर हमने तुरंत इसमें डाल दिया है और नमक डालनी की वज़े से सबजियां पानी छोड़ती है तो देखिए बिना पानी के ही अच्छे से मिक्स हो गया है पर इसमें बेशन की मात्रा कम लग रही है तो मैं यहाँ पर आधा कटोरी बेशन और इसमें डाल रही हूँ तो आप सभी चीजों को मिलाने के बाद चक कर ले बेशन अगर आपको कम लग रहा है तो और डाल सकते हैं अब फिर से इसे अच्छे से मिला लेते हैं देखिए हमने अच्छे से मिला लिया है और इसमें हम आदा छोटा चमच नमक और डाल रहे हैं नमक थोड़ा कम लग रहा था और यहाँ पर हम दो चुटकी मीठा सोडा डाल रहे हैं जो पकोरे बनाने में डालते हैं इससे पकोरे बहुती क्रिस्पी और खस्ता बनकर तयार होंगे और यहाँ पर मैं दो चमच गरम तेल डाल दी हूँ तो जिस तेल में हम फ्राइक करेंगे वही तेल को हम इसमें डाल कर और सारी चीजों को अच्छे से मिला लिये हैं तेल हमने अच्छे से गरम कर लिया है अब थोड़ा थोड़ा इस मिश्रन को लीजिए और गरम तेल में डालते जाईए जब सारे डाल दे तो ग्यास का फ्लेम मीडियम कर दे मीडियम आज पर इसे अच्छे से पकने दे करहाई में जितनी जगर्थी हमने डाल दी है और कुछ दिर इस तरह से रहने देना है जब लगए कि पकोरे नीचे की तरब से सीख चुके हैं और उपर की तरब से देखेंगे तो ड्राय सा लगेगा तब आपको इसे अराम-अराम से चलाना है और इसे अलग पलट करते हुए मीडियम आज पर जब तक ये पूरी तरह से पकना जाए और क्रिस्पी न हो जाए तब तक आपको इसे तलना है तो लगभग 5-6 मिनट पकोरे को तलने में आपको लग सकते है तो इसे मैं कुछ तेर और पकने देती हूँ कुछ तेर बार जब पकोरे इस तरह से हो जाए और जब इसे चलाए तो आपको ये बहुती क्रिस्पी सा लगे तो आपको इसे निकाल लेना है ऐसे आप एक निकाल कर देख सकते हैं तो आप निकाल लीजेगा तो ये पकोरे बहुती अच्छे से अंदर तक सिख चुके हैं आप सभी पकोरे को फटाफट तेल से छान लीजिए अगर इससे जावे पका देंगे तो वो खाने में करवे लगेंगे तो करहाई के साइड में करते वे थोड़ी दे रखिए पकोरे को ताकि जो भी एक्स्टा तेल है उसमें छण जाए तो आप पकोरी की आवाज सुन सकते हैं कितना क्रिश्पी बनकर तयार हुआ है तो इस तरह से आप भी एक बार पालक के पकोरे को जरूर ट्राइ कीजिएगा उमीद करती हूँ आपको आज की हमारी ये पकोरी की रेस्पी पसंद आई होगी यदि हमारी रेस्पी और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक कर दे वीडियो में यह तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद